हेलो दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं जानता हूं काफ़ी टाइम से मैंने आप लोगों के लिए कोई भी स्टॉक से रिलेटेड वीडियो अपडेट नहीं दिया, लेकिन दोस्तों आज जो स्टॉक मैं बताने वाला हूं आज ही उसका रिजल्ट आया और रिजल्ट इतना ज़ोरदार है कि आने वाले टाइम में ये आपको काफ़ी अच्छा अपमूव जो है वो दिखाने वाला है। जैसा कि मैंने सीडीएसएल के अंदर आप लोगों को जो बताया था, आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं, मैं आई बटन में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए आज का ये वीडियो फटाफट शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने क्या है, अमर अमरा राजा जो बैटरी है उसका जो चार्ट है वो वीकली चार्ट जो है मैं ओपन कर लेता हूँ और इसको मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ मैंने इसके अंदर कुछ लेवल जो है वो बनाए हुए हैं। तो यहाँ से यदि अपने देखेंगे, देखिए पहले तो इसके चार्ट को आप समझिए, यहाँ से स्टॉक ने अपसाइड दिखाया और यहाँ से एक अपसाइड लगाने के बाद इसने ये एक लो बनाया और उसके बाद इसने एक और अपसाइड दिखाया। यहाँ ये क्या है, 200 EMA है, इसका रिजेक्शन लिया और इसके बाद इसने ये लो जो बनाया, उसके बाद इस लो को इसने ब्रेक नहीं किया, यहाँ इसने एक नया हाई बनाया इस तरह से और उसके बाद एक और लो बनाया। और अभी जो है आप लोगों को मैं बताऊं, वीकली चार्ट के अंदर ये जो स्टॉक है वो ये जो लेवल आप देख पा रहे हैं 615, ये आपका 50 EMA है और आज ही उसका रिजल्ट आया है। और रिजल्ट के बाद ये मुझे लगता है कि ये जो मैंने चैनल जो बनाया है इसके ऊपर कहीं ओपन होने वाला है। यदि ये यहाँ या फिर यहाँ ओपन होता है तो इसके अंदर यहाँ ये वाला जो है 647, ये लेवल कल की तारीख में मुझे लगता है ब्रेक होने वाला है। लेकिन ऐसा मेरा मानना है दोस्तों, क्योंकि मार्केट जो है वो ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट है उसके अकॉर्डिंग चलता है। तो चलिए ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, पहले तो उसको आप समझिए कि मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि ये जो 650 के आसपास है इसकी कल ओपनिंग होने वाली है। तो ये मैं किस बेस पे आप लोगों को बता रहा हूँ, तो चलिए यहाँ मैं आपको इसका जो है रिजल्ट जो है वो दिखाता हूँ। तो इसके अंदर रिजल्ट के अंदर अपन क्या करते हैं, स्क्रीनर जो है वेबसाइट उसको ओपन करते हैं। इसके अंदर जैसे ही ये जो है ओपन होगी, उसके अंदर यदि आप देखेंगे कि अपकमिंग रिजल्ट, आज के दिन में जो रिजल्ट आने वाले थे उसमें देखिए यहाँ अपने नीचे स्क्रॉल करेंगे तो अमरा राजा ये रहा, अमरा राजा एनर्जी। अभी देखिए अमरा राजा बैटरी जो थी उसका नाम जो है वो कन्वर्ट हो गया है। यहाँ आप देखेंगे तो ये देखिए Amara Raja battery limited ARBL था, जिसके बाद अब जो नया नाम है Amara Raja energy and mobility limited कर दिया है। और आज के दिन जो ये रिजल्ट आया है उसको देखिए कितना जबरदस्त रिजल्ट आया है। तो यहाँ आप ये जो क्वार्टरली रिजल्ट है इसको आप देखने, ये समझने की कोशिश कीजिए कि सेल्स जो है कंपनी की हर साल सॉरी हर क्वार्टर जो मार्च 2023 का क्वार्टर था उसमें चौबीस सौ उनतीस, जून 2023 के अंदर ये सत्ताईस सौ सत्तर और अभी जो आई है वो सेल्स आई है टू एट डबल वन, ठीक है। और ये किसमें है, रुपीज इन करोड़। तो ये तो है सेल्स। और नेट प्रॉफिट यदि आप देखेंगे तो यहाँ यदि आप देखेंगे तो देखिए ये जो 2023 है, नहीं सॉरी 223 है, यहाँ देखिए 214 का आया है। तो इसका मतलब लास्ट देखिए ये वाला जो क्वार्टर था सितंबर क्वार्टर के अंदर 202 का था, अभी जो बढ़कर आया है वो 214 करोड़ का आया है। और यदि देखिए नेट प्रॉफिट बढ़ेगा तो ईपीएस जो है अर्निंग पर शेयर वो भी क्या है, इंप्रूव हो रही है, 11, 13, 8, 11 और 12। अभी यदि आप पिछले पांच क्वार्टर का देखेंगे तो जो ये 13 के करीब जो है उसके आसपास ये पहुंच गया है। तो अब आप इसको ऐसे समझिए कि स्टॉक के प्राइस में ये क्या हुआ है। तो स्टॉक का प्राइस यदि आप पिछले तीन साल का देखेंगे तो ये लो पे चल रहा है। यदि यहाँ देखिए पी रेशियो है, यदि कंपनी का पी रेशियो देखेंगे तो देखिए यहाँ आपको ये जो है कंटिन्यू, ये जो आपको बड़े बड़े जो बार दिखाई दे रहे हैं, ये जो बिल्डिंग सी दिखाई दे रही है, ये क्या है, ये आपका अर्निंग पर शेयर है। तो स्टॉक की देखिए ये रहा TTM EPS, earning per share company का जो है वो बढ़ रहा है लगातार, हर साल हर क्वार्टर में यदि आप देखेंगे तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है। लेकिन ये जो है ब्लू लाइन जो है वो है पी, प्राइस टू अर्निंग, लेकिन प्राइस टू अर्निंग क्या हो रही है, डाउन में मिल रही है। तो इसका मतलब इससे सस्ता आपको क्या मिलेगा। देखिए यहाँ यदि आप इसको इसको अपने करते हैं फाइव ईयर का कर लेते हैं, फाइव ईयर के अंदर भी आप देखेंगे तो ये अपने लो पर चल रही है। टेन ईयर का देख लेते हैं तो ये भी क्या है, लो पर चल रही है। मैक्सिमम यदि आप देखेंगे तो अभी क्या है, ये आपको डिस्काउंट में मिल रही है। ये मान के चलिए यदि ये पी जो है इसका देखिए आप पी पीयर ग्रुप के अंदर आप देखेंगे तो पी देखिए सबसे सस्ता जो है इसी का है। और डेट के मामले में देखेंगे तो डेट भी इसके पास सबसे कम है। और R O C R O E return on equity ten के ऊपर है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यदि इसके ऊपर डेट होता तो हम ये देखते, लेकिन डेट नहीं है तो आर ओ ई ये होना तो पंद्रह के ऊपर चाहिए, लेकिन यहाँ चौदह पॉइंट एट फाइव है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है, मैं तो ये कहूँगा खराब नहीं है। और पब्लिक की होल्डिंग देखिए थर्टी परसेंट है और प्रमोटर होल्डिंग ट्वेंटी एट परसेंट है, तो इसका मतलब बाकी क्या है, एफ I I's और डी I I's हैं। तो यहाँ आप डी I I's के देखेंगे तो देखिए यहाँ टेन से सिक्सटीन हो गया है, ठीक है। और एफ I I's क्या है, पैंतीस से चौबीस हो गए, मतलब ये चले गए तो ये आ गए, और इसके साथ में पब्लिक भी इसके अंदर इन्वॉल्व हो गई।
तो रिजल्ट के अकॉर्डिंग यदि आप इसके अंदर देखेंगे तो रिजल्ट अभी ऑल टाइम हाई पर चल रहा है। अभी देखिए लास्ट चार क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो क्या है, नेट प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है। और इसी को यदि आप इसके अंदर देखेंगे तो आपको स्टॉक जो है वो यहाँ अभी आपको स्टॉक यहाँ दिखाई दे रहा है। आने वाले टाइम में या कल के दिन यदि ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव रहा तो मुझे लगता है ये स्टॉक जो है यहाँ कहीं चार छः सौ चालीस के आसपास ओपन होगा और एक हाई जरूर बनाएगा यहाँ तक का 670 का। तो आप तैयार हो जाइए, कल के दिन आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। मेरे कहने से आपको बाइंग का जो डिसीजन है वो नहीं लेना, क्योंकि ये देखिए स्टॉक काफ़ी आपको डिस्काउंट में मिल रहा है। इसका यदि आप ऑल टाइम हाई जो है वो देखेंगे तो देखिए कितना आपको सस्ता मिल रहा है ये। इसने कितना जो है आप ये कहेंगे तो यहाँ देखो इसने जो ये हाई बनाया था ये हज़ार रुपये ग्यारह सौ रुपये का शेयर आपको छह सौ रुपये में मिल रहा है, मतलब फोर्टी परसेंट डिस्काउंट में मिल रहा है। इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये जो वीडियो है वो काफ़ी आप लोगों के लिए लर्निंग जो है वो प्रोवाइड करेगा। मिलते हैं इसी तरह के और एजुकेशनल वीडियो के साथ। वीडियो यदि अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।